Hey guys, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं नई शिक्षा नीति के बारे में, New Education Policy जो आई है NEP, और इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, डिटेल वाइज डिस्कशन करने वाले हैं कंप्लीट तौर पर। आज मैं ट्वेल्थ क्लास के बारे में क्या क्या चेंजेज हो सकते हैं, क्या क्या चेंजेज हुए हैं और क्या क्या अभी गाइडलाइंस आ सकती हैं, तो उनके बारे में वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाला हूं। 12वीं कक्षा में सबसे बड़ा बदलाव यहां पर देखने को मिला है ट्वेल्थ क्लास में, और ग्रेजुएशन में यहाँ पर बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर ट्वेल्थ क्लास में क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं, क्या-क्या बदलाव हुए हैं और आने वाले वक्त में, आने वाले समय में क्या-क्या और परिवर्तन आपको देखने को मिल सकते हैं। साल में दो बार होंगे पेपर, ये भी एक सबसे बड़ा पॉइंट है। साल में दो बार पेपर होंगे, एक बार ऑब्जेक्टिव पेपर होगा तो एक बार सब्जेक्टिव पेपर होगा। ओके, तो एक बार ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, क्या एक बार सब्जेक्टिव पेपर होगा, आपको क्या ऑप्शन दिया जाएगा, किस में आप बैठ सकते हैं, यानी ऑब्जेक्टिव पेपर आप दे सकते हैं या सब्जेक्टिव पेपर दे सकते हैं या फिर आप दोनों ही पेपर्स को दे, दे सकते हैं। ये भी एक क्वेश्चन बहुत बड़ा स्टूडेंट्स के सामने बड़ा हु-, आ, बना हुआ है। तो डिटेल वाइज मैं इसको क्लैरिफाई करता जाऊँगा। और सबसे बड़ा क्वेश्चन ये बन चुका है कि कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स फिजिक्स ले सकते हैं क्या, मैथ वाले स्टूडेंट हिस्ट्री ले सकते हैं क्या, मैथ वाले स्टूडेंट बायोलॉजी को भी ले सकते हैं क्या। ये भी क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट्स के सामने पड़ा हुआ है। और आ, सभी स्टूडेंट, क्योंकि अभी एडमिशन चल रहे हैं, आप सभी को पता है एडमिशन चल रहे हैं क्योंकि अगस्त का महीना है और इस बार थोड़ा सा लेट हो गया है क्योंकि कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से ये सब कुछ देखने को आपको मिल रहा है। तो एडमिशन और आ, जो एडमिशन्स है वो लेट हो रहे हैं। तो नई New Education Policy आई है, न्यू एजुकेशन जो पॉलिसी आई है 2020 के लिए, उसमें क्या-क्या पॉलिसीज़ में परिवर्तन आया है, ट्वेल्थ क्लास में क्या-क्या परिवर्तन हुआ है, सारी की सारी बातें एक एक करके इस पॉइंट्स पर आ, मैं डिस्कस करने वाला हूँ। आप सभी को बता दूँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। ये वीडियो आपके लिए खासकर ट्वेल्थ क्लास स्टूडेंट्स के लिए है, ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स के लिए है, और जो अंडर जो ट्वेल्थ से नीचे हैं वो भी देख सकते हैं। ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स तो आ, जो इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, वो तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप सभी को बता दूं, अभी मैं इसके बाद एक और वीडियो अपलोड करूंगा, हाँ, जो ग्रेजुएशन के ऊपर होगा, पोस्ट ग्रेजुएशन के ऊपर भी एक वीडियो डालना है मेरे को, और टेंथ क्लास के, टेंथ क्लास और टेंथ क्लास से नीचे की जो एजुकेशन लेवल है उस पर भी डिफरेंट टाइप से वीडियोस आपके लिए लाए जाएंगे, ताकि एक एक पॉइंट पर, एक एक पॉइंट पर आपको सारे के सारे पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएँ। क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर एक कन्फ्यूज़न बना हुआ है स्टूडेंट्स के बीच में और वो कन्फ्यूजन क्लियर नहीं हो पा रहा है। किसी को लगता है कि मैथ्स के साथ हिस्ट्री ले सकते हैं, कोई बोल रहा है कि ट्वेल्थ क्लास में इस बार बोर्ड एग्जाम नहीं होगा, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, अफवाहों से बचकर रहिए। तो मैं इसके अंदर आपको एक एक करके सारे के सारे पॉइंट्स को क्लियर करता हूँ। ओके, तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियोस भी आप देख सकें। तो चैनल को Subscribe कीजिएगा, वीडियो को Like करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, और Comment बॉक्स में आपका जो भी क्वेश्चन है, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आप लिखिएगा फाइव मिनट्स के अंदर।
वादा करता हूँ आपसे पाँच मिनट के अंदर आपके कमेंट का आंसर दिया जाएगा। ओनली ऑन फाइव मिनट्स के अंदर आपके कमेंट का आंसर दे दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी के सभी फ्रेंड्स को इस कन्फ्यूज़न से निजात मिल सके और सभी के सभी स्टूडेंट्स इस बात को समझ सकें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सो फ्रेंड्स, मैं अब आपको ले आया हूँ अपनी स्क्रीन पर और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एक करके। देखिए, New Education Policy के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो न्यू एजु नेशनल एजुकेशन EducationPolicy, जो NationalEducationPolicy2020 आया है, चौंतीस साल बाद ये आया है। बोला जा रहा है कि थर्टी फोर इयर्स बाद ये New Education Policy आई है। उन्नीस सौ छियासी में उन्नीस सौ छियासी में इससे पहले New Education Policy आई थी, उसके बाद अब 2020 में आई है। तो काफ़ी समय हो गया, चौंतीस साल का समय बहुत बड़ा समय होता है और इतने समय बाद एक New Education Policy अगर आती है, NationalEducationPolicy आपको देखने को मिलती है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें चेंजेस भी आपको देखने को मिलेंगे। नई शिक्षा नीति में आ, से बच्चों की स्कूलिंग से ग्रेजुएशन तक में क्या-क्या बदलेगा वो समझिए। देखिए, सबसे पहले क्या है, NEP 2020 changes in school to graduation explain. केंद्र सरकार ने बुधवार को शिक्षा के क्षेत्र में दो बड़े फैसले लिए हैं। पहला, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो एम एच आर डी है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, शिक्षा मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन किया गया है। दूसरा, नई नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 को भी स्वीकृति दे दी है। तो ये तो आप सभी को पता ही है। और इस नई शिक्षा नीति के जरिए देश में शिक्षा व्यवस्था को शिक्षा व्यवस्था में कई सुधार करने की कवायद की है, की गई है। तो इसमें बहुत सारे जो रिफॉर्म्स हैं एक तरीके से वो किए गए हैं, बहुत सारे रिफॉर्म्स किए गए हैं। क्या-क्या किए गए हैं वो समझते हैं। स्कूल स्तर से लेकर ग्रेजुएशन तक में कई अहम बदलाव किए हैं। देश की शिक्षा व्यवस्था में होने जा रहे कुछ अहम बदलावों के बारे में यहाँ समझें। तो समझिए स्कूल स्तर पर क्या बदला है उसे समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है स्कूल स्तर पर क्या बदला है। तो मौजूदा जो सिस्टम चल रहा था, पिछला जो सिस्टम चल रहा था, उस सिस्टम के तहत अगर देखा जाए तो सिस्टम था ten plus two plus three, यानी कि आपको टेंथ क्वालिफाई करना होगा, टेंथ पास करना होगा, उसके बाद ट्वेल्थ करना होगा, उसके बाद आपको टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ हो गया, उसके बाद अगर थ्री का मतलब है तो यहाँ पर है ग्रेजुएशन। तो जो आपकी ग्रेजुएशन होती थी, ये जो ग्रेजुएशन होती थी थ्री इयर्स की होती थी। जैसे आप बीएससी कर रहे हैं, बीएससी नर्सिंग कर रहे हैं, बीएससी मैथ्स से कर रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट से कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, तो ये सभी के सभी कहाँ थ्री इयर्स के देखने को मिलते थे, ये जितने भी प्लान्स थे, ओके, जो ग्रेजुएशन के होते थे, तो ये तीन ईयर थ्री ईयर के देखने को मिलते थे, तो जिसको बोला जाता ten plus two plus three system बोला जाता था। लेकिन अब इस सिस्टम को चेंज कर दिया गया है। चेंज करने पर क्या चेंज चेंजेज आए हैं वो समझिए। इसे सबसे पहले कौन सा पैटर्न बनाया है, five plus three plus three plus four इसमें कन्वर्ट किया गया है। तो इसे समझिए फाइव यानी कि फिफ्थ क्लास तक का पैटर्न, फिर एट्थ क्लास तक का पैटर्न बना है, फिर एट्थ के बाद इलेवेंथ क्लास तक का, फिर फोर ईयर का भी यहाँ पर ग्रेजुएशन में बदलाव किया गया है। तो इसे समझिए पाँच साल का फाउंडेशन एजुकेशन होगी, यानी कि पाँच साल तक जो होगी वो बेसिक फाउंडेशन एजुकेशन होगी, थ्री साल प्रिपेरेटरी और तीन साल मिडिल और चार साल सेकेंडरी लेवल की स्कूलिंग कराई जाएगी। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चार साल की स्कूलिंग लेवल पर इस, हाँ, जो सेकेंडरी लेवल पर स्कूलिंग कराई जाएगी। अब इसे समझिए क्या है ये। छः साल के बच्चों की उम्र से पहले बच पहले की कक्षा की पढ़ाई शुरू करेंगे। जो छः साल के छः साल की उम्र से पहले पहली कक्षा की पढ़ाई शुरू करेंगे। छः से सोलह साल की उम्र में कक्षा एक से दसवीं की पढ़ाई होगी, यानी कि फर्स्ट टू जो फर्स्ट टू टेंथ तक की जो एजुकेशन होगी वो छः से सोलह साल के बीच में की जाएगी। यानी कि अब ये पक्का बात है, अगर छः से सोलह साल के बीच में अगर सोलह साल का स्टूडेंट, अगर सिक्सटीन ईयर का स्टूडेंट टेंथ क्लास को क्वालिफाई करता है तो सेवनटीन ईयर पे वो एलेवेंथ को पास करेगा और एट्टीन ईयर पर वो क्या करेगा, ट्वेल्थ क्लास को पास करेगा। यानी कि सीधा सीधा एज को देखा जाए तो अठारह साल की एज में, एट्टीन ईयर्स की एज में कोई भी स्टूडेंट अगर ट्वेल्थ पास कर ट्वेल्थ पास कर पाएगा, यानी कि अठारह साल की उम्र में अब आपकी ट्वेल्थ हुआ करेगी। यहाँ पर देखने को मिलता था पंद्रह साल के स्टूडेंट या फिर सोलह साल के स्टूडेंट्स भी यहाँ पर ट्वेल्थ को पास कर जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। अठारह साल की सोलह से अठारह की उम्र में ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई होगी। तो ये एक बहुत बड़ा रिफॉर्म यहाँ पर माना जा रहा है, क्योंकि इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आखिरकार उठते आए हैं। स्टूडेंट्स को सभी विषयों में दो स्तर पर विकल्प दिए जाएंगे, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा। दो स्तर पर विकल्प दिए जाएंगे, जैसे सीबीएसई ने इस बार टेंथ में मैथ्स में दो लेवल का विकल्प दिया है, बेसिक और स्टैंडर्ड। यानी कि जो सीबीएसई है, सीबीएसई है इसने टेंथ क्लास में क्या किया है, दो विकल्प दिए हैं टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को। मैथ्स में दो लेवल का विकल्प दिया है, बेसिक और स्टैंडर्ड। अब मैथ्स से शुरू अब मैथ्स से शुरू कर इस तरह के विकल्प सभी विषयों में मिलेगा, यानी कि मैथ के साथ अभी आपको और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ भी ये विकल्प मिलेगा। स्टूडेंट्स अपनी इच्छा अनुसार कोई भी एक विकल्प चुनकर उसमें पढ़ाई कर सकेंगे। यानी कि अब आप ये देखिए चुन सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि अब आप मैथ्स के साथ हिस्ट्री को भी ले सकते हैं, मैथ्स के साथ किसी और सब्जेक्ट को जो आपकी आ, आपको जो अच्छी लगती है उस सब्जेक्ट को आप पढ़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आप मैथ ही लें, कॉमर्स के साथ भी आप और भी सब्जेक्ट्स को आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है, स्कूलों में बच्चों को कम से कम पाँचवीं कक्षा तक उनकी गृह भाषा यानी कि फिफ्थ क्लास तक उनको इन, जो उनकी होम, जो उनके एरिया की जो लैंग्वेज है एक तरीके से बोल सकते हैं गृह भाषा, जैसे कुछ जगह पाली बोली जाती है, कुछ जगह फ़ारसी बोली जाती है, कुछ ही जगह पर, बहुत सी जगह ऐसी हैं जहाँ पर उर्दू बोली जाती है और भोजपुरी भी बोली जाती है। तो ये तमाम भाषाएँ हैं, तो उन भाषाओं में फिफ्थ क्लास तक वो अपनी स्टडी कर पाएंगे, छोटे-छोटे जो बच्चे हैं पाँचवीं क्लास तक के। मातृभाषा और क्षेत्रीय भाषा में निर्देश दिए जाएं। हालांकि आठवीं और उससे आगे की कक्षाओं के लिए इसे अपनाया जा सकता है, यानी कि इसे अपनाया जा सकता है, अभी इस पर काम चल रहा है। बोर्ड परीक्षाओं को थोड़ा सा सरल बनाया जाएगा। परीक्षा ऐसी होगी जिस जिससे कोर कॉम्पिटेंसी की परख की जा सके। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव पैटर्न पर यह परीक्षाएं साल में दो बार ऑफर की जाएंगी। इस बात को समझिए, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव पैटर्न पर साल में दो बार परीक्षाएं ऑफर की जाएंगी। इनसे एक का चुनाव स्टूडेंट कर सकते हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव पेपर भी होगा आपका और आपका सब्जेक्ट भी, सब्जेक्टिव पेपर भी होगा। आ, चार विकल्प वाला जो आपका ऑप्शनल होता है वो ऑप्शन वाला होता है वो भी होगा, सब्जेक्ट वाला यानी लिखने वाला भी होगा। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप ऑब्जेक्टिव को पसंद करते हैं या सब्जेक्टिव को। जिसका आप चुनाव करेंगे वही, जिसे आप चुनेंगे वही आपके लिए उसी तरीके का आपको पेपर देना होगा। तो ये काफ़ी सारे रिफॉर्म्स देखने को मिले हैं यहाँ पर। तो मैंने आपको एक एक करके सारे के सारे पॉइंट्स को क्लियर किया है और उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe तो कर ही लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उसमें बात करेंगे ग्रेजुएशन के बारे में, बीएड के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, पीएचडी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इन सभी पॉइंट्स पर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।